हेलो डियर स्टूडेंट्स, मेरे पिछले वीडियो को देखने के बाद आप में एक क्यूरियोसिटी तो जागी ही होगी कि किस तरह से INDEX NUMBER कैलकुलेट किए जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज हम उन्हीं INDEX NUMBER के मेथड्स की बात कर रहे हैं, यानी किस तरह से INDEX NUMBER कंस्ट्रक्ट किए जाते हैं, उनके मेथड्स को आज हम अपनी क्लास में सीखेंगे। तो हमारे वीडियो को लास्ट तक जरूर से देखें, क्योंकि आज हम सिंपल एंड वेटेड मेथड की बात करने वाले हैं। तो स्वागत है आपका डॉक्टर विनीता अरोड़ा की क्लास में। मैं हूँ डॉक्टर विनीता अरोड़ा और आज बात करते हैं सिंपल मेथड्स और weighted METHODS OF CONSTRUCTING INDEX NUMBER। तो गाइस चलते हैं। देखिए, INDEX NUMBER का कंस्ट्रक्शन की रिक्वायरमेंट क्यों होती है, किस तरह से इसके बेस क्रिएट किए जाते हैं और क्यों हम बेस को कन्वर्ट करते हैं, यानी यदि हम एक बेस से दूसरे बेस में कन्वर्जन चाहते हैं तो किस तरह से काम करना होता है, इसके लिए आप हमारे आई बटन पर क्लिक करके इन वीडियोस को देख सकते हैं या फिर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इनके लिंक दिए हुए हैं, आप उस पर इनको, इन मेथड्स को, इनके कंसेप्ट को समझ सकते हैं। यदि हम इनके कंस्ट्रक्शन की बात करें, यानी सूचकांक या INDEX NUMBER के कंस्ट्रक्शन की बात करें, तो दो तरीके से INDEX NUMBER का कंस्ट्रक्शन किया जा सकता है। पहला सिंपल मेथड और दूसरा वेटेड मेथड। देखिए, सिंपल मेथड आपको नाम से ही पता चल रहा होगा, ये एक सरल, सरल विधियाँ हैं जिसमें किसी तरह के भारित भार की उपयोगिता नहीं होती है, यानी भार का, वेट्स का यूज नहीं किया जाता है। जबकि वेटेड मेथड्स की बात करें तो वेटेड मेथड्स में भार होते हैं, भार की सहायता से INDEX NUMBER का कंस्ट्रक्शन किया जाता है। तो देखते हैं सिंपल मेथड्स में कौन से दो मेथड्स हैं। तो सबसे पहले सिंपल मेथड में है first method, simple aggregative method. इसे हिंदी में कहेंगे हम सरल समूही रीति। इसी तरह से हम दूसरे मेथड की बात करें तो यहाँ पर जो दूसरा मेथड होगा वो है एवरेज ऑफ रिलेटिव मेथड। यदि हिंदी में इसे कहें तो इसे कहा जाता है मूल्यानुपातों की औसत रीति। इसी तरह से यदि हम वेटेड मेथड्स की बात करते हैं तो वेटेड मेथड में भी बिल्कुल इसी तरह से फर्स्ट मेथड जो है वो है वेटेड एग्रीगेटिव मेथड, या हिंदी में हम इसे कहेंगे भारित समूही रीति।
इसी तरह से जो दूसरा मेथड होगा वो होगा weighted average of relative method. और हिंदी में इसे कहेंगे मूल्यानुपातों की भारित औसत रीति। तो गाइज यहाँ पर आपने देखा कि ये चार मेथड्स हैं INDEX NUMBER को कंस्ट्रक्ट करने के लिए। दो हैं सिंपल मेथड्स और दो हैं वेटेड मेथड्स जिनमें भार का उपयोग किया जाएगा। तो देखते हैं इनके फॉर्मूलेज क्या-क्या हैं। देखिए, सिंपल एग्रीगेटिव मेथड की बात करें या सरल समूही रीति के मेथड की बात करें तो INDEX NUMBER जब हम कैलकुलेट कर रहे हैं, सामान्यतः मैं आपको यहाँ बता देना चाहती हूँ कि हम जो INDEX NUMBER यहाँ कैलकुलेट कर रहे हैं वो प्राइस INDEX NUMBER की बात कर रहे हैं। फिलहाल हम मूल्य आधारित INDEX NUMBER या सूचकांकों की गणना कर रहे हैं। इसके बाद हम क्वांटिटी INDEX NUMBER और वैल्यू INDEX NUMBER को भी सीखेंगे। फिलहाल हम प्राइस INDEX NUMBER की बात कर रहे हैं और इसीलिए सरल समूही रीति में यदि प्राइस INDEX NUMBER कैलकुलेट करना है तो पी जीरो वन, यहाँ पी जीरो वन से क्या मतलब हुआ? पी जीरो वन का मतलब करंट ईयर का INDEX NUMBER on the basis of the base year. यहाँ आप ध्यान दीजिएगा, हमेशा हम बेस ईयर को जीरो से डिनोट करते हैं जबकि करंट ईयर को वन से डिनोट करते हैं। तो यहाँ पर P zero one is equal to sigma P one divided by sigma P zero. Notation आप अच्छे से समझ रहे होंगे। जितने भी प्राइजेस हैं जो कि करंट ईयर की है उनका टोटल कर लिया जाए और जितने भी प्राइजेस हैं जो कि बेस ईयर की है उनका टोटल कर लिया जाए multiplied by hundred. Base year क्या होगा, इसके लिए हमारे पिछले वीडियो बेस के कन्वर्जन की बात हमने की थी, उसे जरूर से देखें। यहाँ पर सामान्यतः आपको प्रश्न में दिया हुआ होता है कि बेस कौन से वर्ष को मानना है। नाउ एवरेज रिलेटिव मेथड की बात करें, मूल्यानुपातों के औसत रीति की बात करें तो मूल्यानुपातों की औसत रीति में यहाँ पर आपको रिलेटिव्स कैलकुलेट करने होंगे, यानी मूल्यानुपात कैलकुलेट करने होंगे। और मूल्यानुपात कैलकुलेट करने के लिए P one divided by P zero multiplied by hundred. Guys यहाँ मैं आपको बता देना चाहती हूँ, यहाँ मैंने सिग्मा नहीं लगाया है। यदि आप कहें कि इस मेथड और इस मेथड में कोई फर्क नहीं है तो यहाँ पर बहुत बड़ा डिफरेंस है, क्योंकि यहाँ पर मैंने समेशन लगाया है। समेशन पी वन का मतलब आप समझ लीजिए कि सारे प्राइजेस जो कि करंट ईयर के हैं उनका आपको समेशन करना होगा। लेकिन यहाँ पर आपको हर एक वर्ष के लिए P one divided by P zero multiplied by hundred करना होगा। यदि कमोडिटीज आपको गिवन है तो उन सभी कमोडिटीज के लिए आपको P one divided by P zero multiplied by hundred सेपरेटली करना होगा, यानी सबसे पहले आपको रिलेटिव्स निकालने होंगे। जब आपने रिलेटिव्स निकाल लिए तो सिंपल पी ज़ीरो वन यानी करंट ईयर प्राइजेस का index number on the basis of the base year is equal to sigma R divided by N, यानी जो ये आर रिलेटिव्स आपने निकाले हैं इन रिलेटिव्स का टोटल कर लिया जाएगा और नंबर ऑफ आइटम से नंबर ऑफ कमोडिटी से डिवाइड कर दिया जाएगा। तो ये बहुत ही सिंपल तरीके हैं। Simple aggregative method P one sigma P one divided by sigma P zero multiplied by hundred, जबकि एवरेज ऑफ रिलेटिव मेथड की बात करें तो पहले आर कैलकुलेट करें P one divided by P zero और इस तरह से जो आर कैलकुलेट हुए हैं उनका summation of R divided by N calculate करने से प्राइस INDEX NUMBER कैलकुलेट किए जा सकते हैं हम सिंपल मेथड में। चलिए बात करते हैं जल्दी से वेटेड एग्रीगेटिव मेथड की, यानी भारित समूहीकरण रीति की। देखिए भारित समूहीकरण में ये तो हमें अच्छे से मालूम है कि हमें भार देना होगा, तो यहाँ भार किसका देना होगा, तो यहाँ मान लीजिए ये भार जो देना होता है वो हमेशा क्वांटिटीज का देना होता है, यानी मात्रा का देना होता है। यदि प्रश्न में आपको वेटेड मेथड से काम करने का कहा जाएगा तो जरूर से क्वांटिटी दी हुई होगी और सामान्यतः इन्हीं क्वांटिटीज को ही हम भार के रूप में उपयोग में लेते हैं। तो करना क्या है दोस्तों, देखिएगा यदि हम पी ज़ीरो वन का कैलकुलेशन यहाँ करना चाहते हैं भारित समूही रीति के अंतर्गत, तो सबसे पहले आपको P1 को Q0 से मल्टीप्लाई करना होगा, यानी करंट ईयर के प्राइसेस को बेस ईयर की क्वांटिटी से, क्योंकि हम बेस ईयर की क्वांटिटी को ही भार के रूप में मान रहे हैं, भार के रूप में ले रहे हैं। तो P1 divided P1 को Q0 से मल्टीप्लाई करना होगा और इस तरह से जो वैल्यूज हमें मिलती है उनका समेशन कर लीजिए। इसी तरह से डिवाइड कीजिए P0 को, सारे P0 को हमारे भार यानी क्वांटिटी से, बेस ईयर की क्वांटिटी से आपको मल्टीप्लाई करना होगा और उसके बाद उनका समेशन कर दीजिए मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड। तो फाइनली जो हमारा फॉर्मूला बना है स्टूडेंट्स वो कुछ इस तरह से sigma P one Q zero divided by sigma P zero Q zero multiplied by hundred. रटने की आवश्यकता आपको बिल्कुल भी नहीं रहेगी क्योंकि हमारा बेसिक फार्मूला वही P one divided by P zero ही है। भार के रूप में हमने क्वांटिटीज यानी बेस ईयर की क्वांटिटीज को रखा है और उनका समेशन कर लिया है मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड। ये हमारा सिंपल भारित समूही रीति का है। नाउ अब बात करते हैं मूल्यानुपातों की भारित औसत रीति की। जब मूल्यानुपातों की भारित औसत रीति की बात करते हैं तो यहाँ पर फिर हमें रिलेटिव्स कैलकुलेट करने होंगे और रिलेटिव्स कैलकुलेट करने का तरीका वही P1 divided by P0 multiplied by hundred. Now अब इन रिलेटिव्स का क्या करना है, देखिए कि हमें यहाँ पर रिलेटिव्स को फिर से हमें प्राइस INDEX NUMBER कैलकुलेट करना है। तो हमारा sigma R W divided by sigma W. यहाँ मैं आपको क्लियर कर देना चाहती हूँ, आर हमने यहाँ पर निकाले ही है, इन आर को डब्ल्यू से गुणा किया जाएगा। ये डब्ल्यू क्या होगा? ये डब्ल्यू वेट्स ही कहलाएँगे और ये वेट्स कौन से माने जाते हैं? सामान्यतः आपको प्रश्न में दिए गए होंगे कि वेट्स क्या लेने हैं। यदि प्रश्न साइलेंट है किसी भी तरह के वेट के संबंध में, तो मैं यहाँ आपको बता देना चाहती हूँ कि वेट के रूप में आप पी ज़ीरो क्यू ज़ीरो को रख लीजिए, यानी बेस ईयर के प्राइजेस और क्वांटिटी को मल्टीप्लाई कर लीजिए, उसे वेट्स मान सकते हैं। तो यहाँ पर आप इनको वेट के रूप में काम करते हुए, वेट के रूप में लेते हुए आप यहाँ पर इन्हें मल्टीप्लाई करके क्वेश्चन का सोल्यूशन कर सकते हैं। तो गाइज इसी तरह से भारित समूही रीति और मूल्यानुपातों की भारित औसत रीति के फॉर्मूले हमने देखे हैं। जल्दी से एक क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, देखिएगा। ये प्रश्न मैंने आपके सामने लिया है और इस प्रश्न में कहा गया है कि calculate weighted index number for 2019 year from the following data through the methods of weighted aggregative method and weighted average of relative method. देखिए दोनों ही वेटेड मेथड से काम करने का कहा है। तो यहाँ पर देखिए किस तरह की क्वेश्चन दिए हुए हैं, किस तरह की वैल्यूज दी हुई है। सबसे पहले कमोडिटीज आपको दी हुई है, चार तरह की वस्तुएँ या कमोडिटीज है ए बी सी डी। इसी तरह से बेस ईयर, बेस ईयर के रूप में पी जीरो और क्यू जीरो यानी बेस ईयर की प्राइजेस और बेस ईयर की क्वांटिटी की बात की गई है। बेस ईयर की प्राइजेस आपको गिवन है, बेस ईयर की क्वांटिटीज आपको गिवन है। नाउ करंट ईयर, ये हमारा 2019 है, वो करंट ईयर है क्योंकि हमें 2019 के लिए ही इंडेक्स नंबर कैलकुलेट करना है। तो 2019 के लिए P0 आपको गिवन है। इसी तरह से 2019 के लिए P1 और 2019 के लिए Q1 हमें यहाँ पर गिवन है। तो यहाँ पर देखिएगा प्राइजेस एंड क्वांटिटीज। अब हमें क्योंकि वेटेड एवरेज एग्रीगेटिव मेथड का उपयोग करना है और वेटेड एग्रीगेटिव मेथड की तरफ हम चलें तो देखिए हमारा formula P1 multiplied by Q0 का summation divided by P0 Q0 का समेशन मल्टीप्लाइड बाय 100। तो हमें यहाँ पर जो कैलकुलेट करना होगा वो P1 multiply by Q0 and P0 multiplied by Q0। तो देखिए हमारा P1 है ये 2019 के prices multiplied by Q0, ये हमारा Q0 जो है बेस ईयर के क्वांटिटी का है। तो आपस में हम इन्हें मल्टीप्लाई करते हुए चले और यहाँ पर हम वैल्यू को लिखते हैं। देखिए 7.5 multiplied by 10 it is 75, then 2.4 multiplied by 20 it is 48, 6 multiplied by 30 it is 30, 6 multiplied by 5 it is 30, 11 multiplied by 7 it is 77। इसी तरह से P0 और Q0 की बात करते हैं। देखिए P0 हमारा यहाँ रहा और इसी तरह से Q0 हमारा यहाँ, इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करते हैं तो 50 forty, twenty and seventy. तो गाइज़ यहाँ पर हमें दोनों ही वैल्यूज़ मिल गई है, हमें इनका समेशन करना होगा। तो आप अपने कैलकुलेटर्स तैयार कर लीजिए, मैं भी अपने कैलकुलेटर तैयार कर रही हूँ। P1 Q0 का समेशन होता है 230 और इसी तरह से P0 और Q0 का समेशन होता है 180। तो गाइज जल्दी से हम कैलकुलेट कर लेते हैं। हमारा पहला मेथड जो कि है वेटेड एग्रीगेटिव मेथड की, उसमें P01 का कैलकुलेशन हम करें तो sigma P1 Q0 divided by sigma P0 Q0 multiplied by hundred. Sigma P1 Q0 जो हमने निकाला है वो है 230 और P0 Q0 जो हमने निकाला है वो 180 मल्टीप्लाइड बाय 100। इसे हम करें तो कैलकुलेशन करने पर हमारी वैल्यू होगी 127.78। तो ये हमारा आंसर होगा, ये हमारा INDEX NUMBER होगा through weighted aggregative method. Now अब बात करते हैं हम सेकंड मेथड की। जो सेकंड मेथड हमारा है weighted average of relative method. सबसे पहले हमें रिलेटिव्स कैलकुलेट करने होंगे और उसके बाद हम पी जीरो वन कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पर हम कैलकुलेट कर लेते हैं हमारे रिलेटिव्स, और रिलेटिव्स कैलकुलेट करने के लिए हमारे पास formula P one divided by P zero. तो P one divided by P zero ये हमारे पास पी वन और पी ज़ीरो की वैल्यूज़ हैं। तो ये हमारा पी वन और P zero seven point five zero divided by five multiplied by hundred. तो यहाँ पर इन वैल्यूज़ को हम फॉर्मूले में पुट करते जाइए और देखिए seven point five divided by five multiplied by hundred हमारी वैल्यू है फिफ्टी, वन फिफ्टी। इसी तरह से two point four divided by two multiplied by hundred तो हमारी वैल्यू होगी 120। इसी तरह से six divided by four multiplied by hundred तो हमारी वैल्यू होगी 150। Eleven divided by ten multiplied by hundred एक सौ दस। ये हमारे रिलेटिव्स कैलकुलेट हो गए हैं। इन रिलेटिव्स को W से मल्टीप्लाई कर लिया जाएगा। तो देखिए W यहाँ पर क्वेश्चन में साइलेंट है, किसे माना गया है, कुछ भी नहीं कहा गया है, तो हम W को मान लेते हैं ये जो P0 Q0 है। तो देखिए आपस में इसे मल्टीप्लाई करते हैं, seven five double zero, four eight double zero, three thousand and double seven zero zero. Finally हमें यहाँ पर आर डब्ल्यू मिल चुका है। अब फॉर्मूला हमारा पी ज़ीरो वन यानी sigma R W divided by sigma W, यहाँ पर हमारा सिग्मा डब्ल्यू वन एटी और हमें आर डब्ल्यू कैलकुलेट करना होगा और आर डब्ल्यू है हमारा Twenty three thousand multiplied by hundred. तो देखिए यहाँ पर twenty three thousand divided by one eighty multiplied by hundred फॉर्मूले में वैल्यू रखा और इस तरह से हमें जो आंसर मिल रहा है वो है one twenty seven point seventy eight. तो इस तरह से ये हमारा सेकंड आंसर कैलकुलेट हुआ। दोनों ही सेम आंसर कैलकुलेट हुए, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि दोनों ही मेथड से सेम आंसर कैलकुलेट हो, इसलिए गाइज यहाँ पर हमारा कैलकुलेट सेम हुआ है। तो गाइज इस तरह से आपने सीखा आज कि किस तरह से INDEX NUMBER को कंस्ट्रक्ट किया जाता है through simple method and through weighted method. तो गाइज सीखते रहिए और बढ़ते रहिए। फिलहाल आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करें और इसे शेयर भी करें। Thank you, thank you guys.